इक्कीस जनवरी उन्नीस सौ सड़सठ की पेज दो की मध्यादि में बात चल रही थी। shivbaba कहते हैं मैं तो सदैव ही निराकार paramatma हूँ। ड्रामा प्लान अनुसार अभी ये शरीर लिया है तो नाम बदल जाता है। मेरा नाम शिव है, मेरी बिंदी का नाम शिव है। जब शरीर धारण करते हैं तो नाम बदल जाता है। सन्यासियों का भी नाम बदलता है और तुम्हारा भी नाम बदला है। तुम्हारा नाम कब नाम बदला है? हम्म? तुम्हारा भी नाम बदला है। तुम्हारा माना किसका है? हम्म? यज्ञ के आदि में कोई बच्चे थे जिनका नाम बदला था। नाम देते थे, संदेशियां नाम लाती थी, तो बोला तुम्हारा भी नाम बदला है, परंतु कहां तक नाम बदलते रहेंगे? कितने तो भागंती हो गए। जो उस समय थे उनका नाम रख दिया, फिर बाद में नाम भी नहीं रखा। इसलिए अब नाम ही नहीं बदलते हैं, क्योंकि जिनके नाम रखे अच्छे अच्छे वो सब भागंती हो गए। तो किसी पर भी विश्वास नहीं रहा है। क्या नाम तो रख दिए इतने अच्छे और काम कुछ भी करके दिखाया नहीं, तो विश्वास उड़ गया। तो क्या करना चाहिए? हम्म पहले काम देखना चाहिए तब नाम रखना चाहिए, या पहले नाम रख दिया जाए फिर काम देखा जाए? पहले पार्ट देखा जाए कि आत्मा कैसा कैसा पार्ट बजाती है, उस पार्ट के अनुसार फिर उनके नाम रखे जाने चाहिए।
माया बहुतों को हरा देती है तो भागंती हो जाते हैं। इसलिए बाबा किसी का भी नाम नहीं बदलते। किसका रख करके किसका न रखें तो भी ठीक नहीं है। कहते तो सब हैं बाबा हम अब आपके बन चुके हैं, परंतु यथार्थ रीति हमारे बनते थोड़े ही है। बहुत हैं जो वारिस बनने के राज को भी समझते नहीं है कि हम बाप का कैसे बने। बिरला ही कोई समझते हैं, बाबा के पास मिलने आते हैं परंतु वारिस नहीं है। क्या मिलने तो ढेर आते हैं, लेकिन उनमें वारिस क्वालिटी बहुत थोड़ी है। विजयमाला में भी नहीं आ सकते। कोई अच्छे अच्छे भी समझते हैं हम वारिस हैं, परंतु वास्तव में वो वारिस है नहीं। ये राज समझना भी मुश्किल है। कोई कोई को बाबा समझाते हैं वारिस बनना किसको कहा जाता है। भगवान को कोई वारिस बनावे तो फिर मिल्कियत देनी पड़े। वारिस को क्या करना पड़ता है? वारिस को जो भी जीवन भर की कमाई की हुई है या बाप दादे से मिली हुई कमाई है, वो सब किसको अर्पण करनी पड़ती है? वारिसदार को अर्पण करनी पड़ती है। तो भगवान फिर वारिस बनावे, माला कितने थोड़ों की बनती है? ये भी कोई बाबा से पूछे तो बाबा बता सकते हैं कि तुम वारिस बनने के हकदार हो या नहीं हो। हुँ? बाबा से पूछता कोई नहीं। क्यों?
डर लगता है।
डर लगता है। ये बाबा भी तो बता सकते हैं तो वो बाबा भी बता सकता है। ये क्या बात? हम्म ये बाबा और वो बाबा क्या
वो ब्रह्मा बाबा, वो वो ब्रह्मा बाबा वहाँ
है? ब्रह्मा बाबा भी बता सकते हैं और
बाद बाद आने वाला है।
और वो बाबा भी बता सकते हैं।
वो बाबा भविष्य में।
वो माना जो पास्ट में हो चुका वो उसकी तरफ इशारा किया, जो भविष्य में फिर से पार्ट प्ले करने वाला है। ये तो कॉमन बात है समझने की।
वारिस बनने के लिए भी बहुत खेल चाहिए। क्या चाहिए? है? बहुत अकल चाहिए। कब किसी को सपने में भी याद नहीं होगा कि मैं वारिस बनूंगा भगवान का। देखते भी हो कि ये विश्व के मालिक थे। कौन? किसकी तरफ इशारा करते थे? लक्ष्मी नारायण के चित्र की तरफ इशारा किया। देखते भी हो कि ये विश्व के मालिक थे, परंतु इन्होंने वो मालिकपना किससे लिया है? डायरेक्ट बाप से लिया, बिंदी से, shivbaba से लिया। लेने वाला कौन और देने वाला कौन? हम्म? लेने वाले ने लिया तो किसने लिया और दिया किसने? ये विश्व के मालिक थे, परंतु वो मालिकपना किससे लिया ये भी कोई नहीं जानते हैं। किसी को कुछ भी पता नहीं। अभी तुम्हारी एम ऑब्जेक्ट तो सामने है, है? इनको विश्व की बादशाही किसने दी, मालिकपना किसने दिया, वो कोई जानते नहीं है। और तुम्हारी एम ऑब्जेक्ट, तुम्हारी एम ऑब्जेक्ट सामने है। बच्चे भी कहते हैं हम तो सूर्यवंशी राजा रानी बनेंगे। क्या हम चंद्रवंशी राजा रानी बनने वाले नहीं, इस्लाम वंशी बनने वाले नहीं, बौद्ध वंशी बनने वाले नहीं। हम क्या बनेंगे? सूर्यवंशी राजा रानी बनेंगे। कोई ने कहा लक्ष्मी नारायण बनेंगे। लक्ष्मी नारायण बनेंगे ना कि राम सीता बनेंगे। राम सीता की भी तो निंदा हुई है ना, तो राम सीता क्यों बनेंगे? सबका एम ऑब्जेक्ट है कि हम लक्ष्मी नारायण बनेंगे।
शास्त्रों में राम सीता की भी निंदा है, लक्ष्मी नारायण की कब निंदा नहीं सुनेंगे। क्यों? तैतीस करोड़ देवताओं की निंदा है शास्त्रों में, लक्ष्मी नारायण की निंदा क्यों नहीं है? है?
श्रीमत पर चलता है, चलता है
श्रीमत पर और कोई नहीं चलता श्रीमत पर।
पूरा पूरा।
वो सोलह कला संपूर्ण वो
ऐसे पुरुषार्थ करते हैं कि सर्वगुण संपन्न सोलह कला संपूर्ण संपूर्ण अहिंसक मर्यादा पुरुषोत्तम वो बनते हैं। अच्छा, कृष्ण नहीं बनता है। कृष्ण बच्चा जो पैदा होता है सतयुग में, वो सर्वगुण संपन्न सोलह कला संपूर्ण नहीं बनता है,
बनता है, लेकिन बहुत काल आने के बाद बनता है।
बहुत लंबा हो जाता है, तो तो उसका काल भी लंबा हो जाता है और आपका बोल भी लंबा हो जाता है।
हाँ।
ठीक है, माना बनते तो हैं, लेकिन वो विश्व के मालिक नहीं बनते हैं। वो कहाँ के मालिक बनते हैं? वो सतयुग के मालिक बनते हैं। और शास्त्रों में कृष्ण की ग्लानि भी ग्लानि भी दी हुई है।
है।
लक्ष्मी नारायण की कोई ग्लानि नहीं है। तो ये कहाँ की यादगार है? संगम युग में जिन्हों जिन्होंने भी पार्ट बजाया, जो भी तैतीस करोड़ देवताएं हैं, सबकी ग्लानि है। माने सबने अधूरा पार्ट बजाया, लेकिन एक युगल ऐसा निकलता है जिसकी कोई कोई ग्लानि नहीं होती, तो वो किस समय की यादगार? संगम की। माने संगम में ही उन्होंने ऐसा पुरुषार्थ किया जैसा पुरुषार्थ और कोई ने सौ परसेंट और कोई ने नहीं प्राप्ति की। लक्ष्मी नारायण की कब निंदा नहीं सुनेंगे? बिल्कुल निंदा नहीं सुनेंगे। चौथाई परसेंट भी उनकी निंदा नहीं है। shivbaba की भी निंदा है। अरे पढ़ाई पढ़ाने वाले की निंदा है और पढ़ने वाले की कोई निंदा नहीं। ये क्या बात हुई? हम्म क्यों?
जिसने पढ़ाई पढ़ ली उसकी कोई निंदा नहीं है, और जिसने पढ़ाई पढ़ाई उसकी निंदा हो गई। ये क्या बात हो गई है? ऐसा क्यों? पढ़ाई पढ़ाने वाले ने जब पढ़ाई पढ़ाई तो जिसके तन में पढ़ाई पढ़ाई वो पतित तन था या पावन तन था? पतित था, इसलिए उसकी निंदा होती। वास्तव में supreme soul की कोई निंदा नहीं है। निंदा किसकी और स्तुति किसकी? साकार शरीरधारी की निंदा स्तुति होती है, आत्मा की तो कोई निंदा स्तुति होती नहीं। तो इन लक्ष्मी नारायण की निंदा करते कभी देखा नहीं होगा। निंदा की और स्तुति की नूंध कहाँ होती है? संगम पर होती है। तो लक्ष्मी नारायण जब लक्ष्मी नारायण का पद पा लेते हैं तो निंदा करने का सवाल कोई रह नहीं जाता, सच्चाई खुल जाती है कि सच्चा क्या है और झूठ क्या है। बाप कहते हैं अब फिर मैं तुम बच्चों को इतना ऊंच से ऊंच बनाने आया हूं। हैं? किसको बनाने आया हूं?
बच्चों
तुम बच्चों को। कितना ऊंच?
पूछते हुए
इतना ऊंच ते ऊंच। इतना माना किसकी तरफ इशारा किया? लक्ष्मी नारायण की तरफ इशारा किया। माने पढ़ने वाले बच्चों में से ही कोई बच्चों में बाबा की नजर है, जिनके लिए कहते हैं तुम तुम बच्चों को इतना ऊंच बनाने के लिए आया हुआ हूं। मेरे से भी बच्चे तीखे हो जाते हैं, हैं? मेरे से बच्चे तीखे हो जाती हैं, किसने कहा है? supreme soul ने तो कहा, तो supreme soul से तीखे हो जाते हैं। हाँ, ये ब्रह्मा की soul के द्वारा shivbaba ने बुलवाया या ब्रह्मा ने बोला कि मैं पढ़ाई पढ़ाने वाला हूं, मेरे मुख का आधार लिया हुआ है shivbaba ने, मेरे मुख से बोल रहे हैं, लेकिन पढ़ने वाले तुम बच्चे हो, तो भी तुम बच्चे मेरे से भी पुरुषार्थ में तीखे चले जाते हो।
मेरे से भी बच्चे तीखे हो जाते हैं। इस बात को तथाकथित ब्राह्मण कहां तक मानेंगे? है कि मेरे से भी बच्चे तीखे हो जाते हैं, ये हो सकता है क्या? है? नहीं हो सकता। वो मानेंगे या नहीं मानेंगे? वो तथाकथित ब्राह्मण इस बात को मानेंगे कि ब्रह्मा बाबा से भी ऊंचा पुरुषार्थी कोई हो सकता है? हैं?
मानना पड़ेगा।
मानना पड़ेगा। वो तो नहीं मानेंगे। वो अगर मानेंगे तो उनकी पढ़ाई चौपट हो जाती है, इसलिए वो तो मानने वाले नहीं। वो मानेंगे तो वो उनका पद नीचा हो जाता है, इसलिए वो तो मानने वाले नहीं है। फिर उनको मनवाएगा कौन? है?
धर्मराज।
मेरे से भी बच्चे तीखे हो जाते हैं, इन्हें लक्ष्मी नारायण की भी कभी कोई निंदा नहीं करेंगे। बालकृष्ण की आत्मा तो है और वो ही आत्मा है, परंतु न जानने के कारण उनकी निंदा कर देते हैं। है? किसकी निंदा कर देते हैं? कौन से कृष्ण की बात हो रही है यहाँ पर? संगम कृष्ण की निंदा कर देते हैं। सतयुग के कृष्ण की तो निंदा की बात ही नहीं। सतयुग में जो कृष्ण पैदा होगा उसकी हिस्ट्री कोई शास्त्रों में है क्या? उसकी हिस्ट्री शास्त्रों में है ही नहीं, तो निंदा स्तुति का सवाल ही नहीं। संगम युग में जो कृष्ण है वो जो पार्ट बजाता है उस पार्ट की सच्चाई को कोई जानती नहीं है, और जब जान जाते हैं तो समझ जाते हैं ये तो वही नर से नारायण बनने वाला है, तो निंदा करने का सवाल पैदा नहीं होता। लक्ष्मी नारायण का मंदिर है बड़ी खुशी से मनाते हैं बनाते हैं। वास्तव में बनाना चाहिए राधा कृष्ण का। क्यों राधा कृष्ण का मंदिर क्यों बनाना चाहिए, लक्ष्मी नारायण का मंदिर क्यों नहीं बनाना चाहिए? खुशी से ज्यादा खुशी राधा कृष्ण के मंदिर बनाने में क्यों रहनी चाहिए? ऐसे क्यों कहती है?
क्योंकि राधा कृष्ण ज्यादा सतो प्रधान है और लक्ष्मी नारायण, लक्ष्मी नारायण का जब टाइटल मिल जाएगा तो क्या होने लगेंगे? नीचे गिरेंगे, ऊपर उठेंगे?
नीचे गिरेंगे।
नीचे गिरेंगे। ये किसने बोला?
नहीं नहीं, जब
आ, नहीं नहीं, तो ये बोला किसने?
जब संपूर्ण हो जाता है तो गिरने का टाइम शुरू होता है, बट लेकिन
ये यहाँ बोला किसने? लक्ष्मी नारायण का मंदिर भी बड़ा खुशी से बनाते हैं, वास्तव में बनाना चाहिए राधा कृष्ण का, क्योंकि वो सतो प्रधान है। ये किसने बोला राधा कृष्ण का बनाना चाहिए मंदिर बड़ी खुशी से, क्योंकि वो सतो प्रधान है? ये किसने बोला है? supreme soul ने बोला।
नहीं नहीं, ये वो कृष्ण के आत्मा ही बात करे।
हाँ, कृष्ण की आत्मा ही इस बात, क्यों उनकी बुद्धि में तो संगम हुई कृष्ण की बात है ही नहीं। वो सतयुग के कृष्ण की बात करेंगे तो सतयुग के कृष्ण की बात करेंगे, सतयुग का कृष्ण तो जब बड़ा होगा तो लक्ष्मी नारायण बन जाएंगे, लक्ष्मी नारायण बन जाएंगे तो नीचे गिरना और नीचे गिरना शुरू हो जाएगा। तो सतो प्रधान दोनों में से कौन सा हुआ? सतयुगी कृष्ण या जब लक्ष्मी नारायण बन जाता है वो सतयुगी लक्ष्मी नारायण जो है वो गिरती कला का हो जाएगा, और जो सतयुगी राधा कृष्ण है वो सात्विक स्टेज में है, बच्चे की स्टेज में है, तो उन्होंने अपनी बात लगा दी। तो वो सतो प्रधान है, लक्ष्मी नारायण बनते हैं तो उनकी युवावस्था हो जाती है, तो उनको सतो कह सकते हैं, सतो प्रधान नहीं कहेंगे। वो छोटे हैं इसलिए उनको सतो प्रधान कहेंगे। छोटा बच्चा महात्मा समान कहा जाता है। जैसे छोटे बच्चों को यहाँ विकार आदि का पता नहीं रहता है, वैसे वहां बड़ों को पता नहीं रहता है कि विकार क्या चीज होती है। ये पांच भूत वहां होते ही नहीं है। विकारों का तो जैसे कि पता ही नहीं। काम की चेष्टा भी रात को होती है और देवताएं तो हमेशा दिन में है। क्यों? वहां रात नहीं होगी।
सतयुग में रात होगी कि नहीं होगी?
सतयुग त्रेता तो
है? सतयुग त्रेता में
दिन है, दिन है।
रात नहीं होगी। जब यहाँ इस दुनिया में भी ऐसे स्थान देखे जाते हैं जहाँ रात होती नहीं, महीनों तक रात नहीं होती। नॉर्थ पोल और साउथ पोल, और छह महीने का दिन होता है। रात भी छह महीने की हो सकती है, होती है। तो ऐसी भी दुनिया हो सकती है जहां ढाई हजार साल तक अंधेरा होगा ही नहीं। देवताएं होते ही हैं दिन में, तो काम की चेष्टा की तो बात ही नहीं, विकार कोई भी होते नहीं। तुम बच्चे जानते हो दिन होते ही हमारे सब विकार चले जाएंगे। क्या कब चले जाएंगे? जब सतयुग रूपी सवेरा होगा तो हमारे अंदर से जो भी विकार की चेष्टा है, चाहे मनसा में हो, वाचा में हो, कर्मणा में हो, वो कर्मेंद्रियों की चेष्टा सब खलास हो जाएगी। पता भी नहीं रहता है कि विकार क्या चीज होती है। ये रावण का विकारी घर है, ये है विशियस वर्ल्ड। वहां तो विकार की कोई बात ही नहीं होती है। इक्कीस जनवरी उन्नीस सौ सड़सठ की वाणी का तीसरा पेज। उस दुनिया को कहा जाता है ईश्वरीय राज्य। अभी इस दुनिया में है आसुरी राज्य। मनुष्य ये भी नहीं जानते हैं कि अभी आसुरी राज्य है, और ईश्वरीय राज्य को भी नहीं जानते। तुम सब कुछ जानते हो। नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार ढेर बच्चे हैं। कोई भी मनुष्य समझ नहीं सकते हैं कि ये इतने ब्रह्मा कुमार कुमारियां ये किसके बच्चे हैं। सब याद करते हैं shivbaba की, ब्रह्मा को भी याद नहीं करते हैं। ये खुद भी कहते हैं shivbaba को ही याद करो, उससे ही विकर्म विनाश होंगे। और कोई को याद करने से विकर्म विनाश नहीं होंगे। गीता में भी कहा है मामेकम याद करो।
पहले मैं आत्मा हूं, ये पक्का करके फिर याद करना चाहिए। मेरा बाप paramatma है, वो कहते हैं मुझे याद करो तो मैं तुमको वर्षा दूंगा। मैं सबको सुख देने वाला हूं, मैं ही सब आत्माओं को शांति धाम ले जाता हूं। है? क्या सब क्या बात साबित हुई इस वाक्य से? है? मैं ही सब आत्माओं को शांति धाम ले जाता हूं, इससे क्या साबित हुआ? कुछ साबित हुआ कि नहीं?
हम्म।
क्या?
ये shivbaba ही वो, वो शांतिधाम को लेने वाला।
अरे वही तो बोला गया है, तो नई बात क्या साबित हुई जो ब्रह्मा कुमार कुमारी नहीं जानते?
ब्रह्मा के द्वारा नहीं हुआ पाप।
हाँ, ब्रह्मा के द्वारा नहीं ले जाता हूँ, विष्णु के द्वारा नहीं ले जाता हूँ। झाड़ के चित्र में त्रिमूर्ति में से एक ही मूर्ति को दिखाया गया है कि वो सब आत्माओं के साथ वापस परमधाम जाती है। तो मैं ही सब आत्माओं को शांति धाम ले जाता हूँ, ये मैं ही कहने वाला स्वरूप कौन है? कौन सी मूर्ति है जो ये बात बोलती है? है? झाड़ का चित्र सामने रखा जाए और बाबा का ये महावाक्य रखा जाए तो क्या साबित हो जाएगा कि शंकर की ही मूर्ति है जो सब आत्माओं को वापस परमधाम ले जाने का कार्य करती है। इस संबंध में महावाक्य कौन सा बोला गया है? मैं तुम बच्चों को है?
शांति धाम ले जाता।
हाँ, कैसे आंखों पर बिठा कर ले जाता हूं।
नहीं, आंखों में।
क्या नाक में बिठा के नहीं ले जाता हूं? कैसे ले जाता हूं? आंखों पर बिठा। इसका क्या मतलब हुआ
मानो ऐसी स्टेज है।
है?
अब उतना तीक्ष्ण से दृष्टि देकर
हाँ, माने ऐसी तीक्ष्ण दृष्टि होगी कि सारी दुनिया हमको भूल जाएगी, दुनिया में कुछ भी हमको याद नहीं आएगा, दुनिया से बुद्धि डिटैच हो जाएगी। और आंखों पर बिठा के ले जाने का एक और भी और भी अर्थ है। इतनी प्यार की दृष्टि होगी, इतनी आकर्षणमयी दृष्टि होगी कि और हमें कुछ याद करने की दरकार रहेगी ही नहीं। जिन्होंने कल पहले बाप से वर्षा लिया है वो ही आकर के जरूर वर्षा लेंगे। क्या ये दृष्टि से सृष्टि सुधारने का वर्षा बाप से जिसने जिसने लिया होगा कल पहले, वो ही आकर के लेंगे और दूसरे आकर के लेंगे भी नहीं। ब्राह्मण वही बनेंगे। ब्राह्मणों में भी कोई कच्चे होते हैं, कोई पक्के होते हैं, कोई मातेले होते हैं, कोई सौतेले होते हैं। मातेले भी बनेंगे, सौतेले भी बनेंगे। और हम तो निराकारी शिववंशावली के हैं। जानते हो बरादरी कैसे बदलती है? अब ब्राह्मण बनने के बाद हमको वापस जाना है। कब जाना है? ब्राह्मण बनने के बाद। ब्राह्मण बनने के बाद क्या बनेंगे? हैं? देवता बनेंगे। फरिश्ता, फरिश्ता से देवता। अभी आत्माओं को शरीर छोड़ वापस जाना है। पांडव और कौरव दोनों को शरीर छोड़ना है। क्या ऐसे नहीं कि पांडव रहे पा, पांडव चले जावेंगे और कौरव रह जावेंगे, नहीं, दोनों को वापस शांति धाम जाना है और दोनों को देह छोड़ना है। लेकिन अंतर क्या होगा?
मुक्ति में रहे।
है? हाँ, वो खुशी खुशी शरीर छोड़ेंगे और वो तकलीफ में शरीर छोड़ेंगे, हाहाकार में छोड़ेंगे। तुम ये ज्ञान के संस्कार ले जाते हो। तुम जब शरीर छोड़ करके जावेंगे तो संस्कार कौन से ले जावेंगे? अंत मते सो गते। और अंत में मते कौन सी होती है? नहीं, अंत में वही मति होती है जो सारा जीवन प्रैक्टिस की जाती है। अभी bk वाले भी प्रैक्टिस कर रहे हैं,
मैं आत्मा।
ज्ञान की बात हो रही है। अभी bk वाले भी अपने तरीके से ज्ञान धारण कर रहे हैं और pbk वाले भी अपने तरीके से ज्ञान धारण कर रहे हैं। ज्यादा ज्ञान के संस्कार किसमें भर रहे हैं?
ठीक है।
adavance वालों में ज्ञान के संस्कार भर रहे हैं। और वो जो तथाकथित ब्राह्मण है वो ज्ञान की बातों में इतना रस नहीं लेते हैं। तो ये संस्कार पक्के हो रहे हैं ना। तो अंत मते सो गते, ये ज्ञान के संस्कार कौन लेकर के जाएंगे?
जो adavance के जो बच्चे सूर्यवंशी बच्चे हैं वो निश्चित रूप से ज्ञान के संस्कार साथ में लेकर के जाते हैं और ज्ञान के संस्कार परम धाम तक लेकर के जाएंगे, आत्मा में नूंध करके ले जाएंगे। तो जब वापस आवेंगे तो क्या करेंगे?
लेके
वो ही ज्ञान के संस्कार लेकर के आवेंगे और फिर द्वापर युग में शास्त्र फिर तैयार करेंगे। द्वापर युग के आदि में जो शास्त्र बने थे उनमें भी बहुत कुछ सच्चाई थी। बाद में जब इंटरप्रिटेशन हुआ और गीता में कृष्ण का नाम डाल दिया कृष्ण के भक्तों ने, तो फिर सारा ज्ञान हो गया। तो तुम ज्ञान के संस्कार ले जाएंगे और वो वो क्या करेंगे? वो अज्ञान का संस्कार ले जाएंगे। तो वो जब आवेंगे तो फिर अज्ञान फैलावेंगे। माना ज्ञान किससे आता है और अज्ञान किससे आता है? एक राम बाप से आता है ज्ञान और बाकी सब देहधारी गुरुओं से आता है अज्ञान। उसमें कृष्ण की soul भी आ जाती है। तुम ये ज्ञान के संस्कार ले जाते हो, फिर इस अनुसार तुम प्रारब्ध पाते हो। वो भी ड्रामा में नूंध है, फिर ज्ञान का पार्ट खत्म हो जाता है। तुमको चौरासी जन्मों के बाद फिर अभी ज्ञान मिला है। क्या कहा और किसने कहा और किसको कहा?
चौरासी।
shivbaba ने कहा। और जो बच्चे पूरे चौरासी जन्म लेने वाले हैं उनके लिए बोला कि तुम्हारे चौरासी जन्म पूरे हुए, अब चौरासी जन्मों के बाद फिर अभी तुमको ये ज्ञान मिला। चौरासी जन्म लेने के बाद ये ज्ञान जो तुमको अभी मिला है ये प्रायः लोप हो जाएगा। माना पूरा पूरा लोप नहीं होगा। कौन कौन सी आत्माओं में से लोप हो जाएगा और कौन कौन सी आत्माएं ये ज्ञान के संस्कार परम धाम में भी ले जाएंगी? हैं? जो पूरे चौरासी जन्म लेने वाले साढ़े चार लाख हैं वो ज्ञान के संस्कार ले जाएंगे। हैं तो उनमें भी नंबरवार क्या पचास पचास हजार समझ लो, हर धर्म के बीज है ना, तो सब धर्मों के जो बीज हैं वो एक जैसा ज्ञान तो नहीं उठावेंगे, कि उठावेंगे? नहीं। जो पचास हजार सूर्यवंशी है और पचास हजार चंद्रवंशी है, वो ही ज्ञान के संस्कार उठावेंगे, और बाकी दूसरे धर्म के वो अज्ञान फैलाने वाले हैं कि ज्ञान फैलाने वाले हैं? मूल रूप में वो भी अज्ञान फैलाने वाले हैं। तो बोला ये ज्ञान प्रायः लोप हो जाता है। तो प्रायः लोप करने के लिए जो निमित्त बनते हैं वो कौन हुए, और उस ज्ञान को लगातार चालू रखने वाले कौन हुए? प्रायः लोप हो जाने का मतलब पूरा लोप नहीं होता है। तो कोई आत्मा तो ऐसी निमित्त बनती है जो ज्ञान को चालू रखती है, और कोई आत्मा ऐसी होती है उस ज्ञान को बिल्कुल भूल जाती है। तो कौन भूलेंगे? जिन्होंने ब्राह्मण जीवन में ज्ञान को ठुकराया होगा, ज्ञान रत्नों को ठोकर मारी होगी, वो तो भूल जावेंगे। और जिन्होंने बाप की murli से प्यार माना, मुरलीधर से प्यार किया होगा, उनके अंदर ज्ञान के संस्कार रह जाएंगे। ये ज्ञान प्राय लोप हो जाता है, सतयुग में भी लोप हो जाएगा। वहां भी तुम प्रारब्ध भोगते हो ज्ञान की। यहां कोई और धर्म वालों के चित्र नहीं रहते हैं, होना चाहिए वहां। कहां? वहां सतयुग में और धर्म वालों के चित्र नहीं रहते हैं। कौन से धर्म वालों के रहते हैं? आज सनातन देवी देवता धर्म वालों के चित्र रहते हैं। कौन सा चित्र रहता है मुख्य रूप में? लक्ष्मी नारायण का या विष्णु चतुर्भुज का चित्र रहता है। तुम्हारे भक्ति मार्ग में भी चित्र रहते हैं। सतयुग में किसी का चित्र आदि नहीं रहता है। तुम्हारे चित्र ऑल राउंड भक्ति मार्ग में रहते हैं। ऑल राउंड भक्ति मार्ग में रहते हैं माना माना द्वापर युग से आदि से लेकर के और कलयुग के अंत तक, जब तक दुनिया खलास हो तब तक तुम्हारे चित्र ऑल राउंड रहते हैं। दूसरे देवी देवताओं की कोई गारंटी नहीं है कि उनके चित्र पूरे भक्ति मार्ग में ऑल राउंड रहते हो या सतयुग त्रेता में भी रहते हो। ऑल राउंड किसके रहते हैं?
हैं?
लक्ष्मी नारायण का विष्णु।
लक्ष्मी नारायण के चित्र ऑलराउंड रहते हैं। सतयुग में भी होता है, त्रेता में भी राम सीता का चित्र होता है, द्वापर में भी लक्ष्मी नारायण का राम सीता का चित्र होता है, शंकर का चित्र होता है, और कलयुग में भी होता है। तो किनका नहीं होता है और किनका होता है? जिनका होता है सो तो मालूम पड़ गया, होता किसका नहीं है ऑलराउंड चित्र
दूसरा धर्म दूसरा धर्म
है? वो कौन है? वो दूसरे धर्म का फाउंडेशन लगाने वाले बीज या आधारमूर्त जड़ें कौन है जिनका चित्र नहीं होता है? वो देव, वो चित्र वाले देवताएं कौन है?
सेकंड
हाँ हाँ, कृष्ण का चित्र सिंगल वो द्वापर के अंत में आता है, और जितने भी देवी देवताएं सिंगल पूजा लेने वाले हैं या जानवरों का रूप धारण किए हुए हैं, उनके भी चित्र ऑलराउंड भक्ति मार्ग में भी नहीं होते, और पांच हजार वर्ष भी उनके चित्र नहीं बनाए जाते। तो तुम्हारे चित्र ऑलराउंड भक्ति मार्ग में रहते। तुम्हारे राज्य में और कोई का चित्र नहीं होता है। और कोई का माने क्राइस्ट का चित्र वहां हो, मोहम्मद का चित्र हो, गुरु नानक का चित्र हो, बुद्ध का चित्र हो, ऐसे कोई चित्र वहां रहते नहीं है। सिर्फ देवताएं ही रहते हैं और दूसरे धर्म वालों के कोई भी चित्र वहां होते नहीं। इससे ही समझते हैं आदि सनातन देवी देवता धर्म ही है। किससे है? सतयुग त्रेता में कौन सा धर्म है वो किससे समझा जाता है? लक्ष्मी नारायण का ही चित्र वहां होता है, राम सीता का ही चित्र होता है। इससे समझा जाता है कि वो आदि सनातन देवी देवता प्रवृत्ति मार्ग का धर्म है। वहां द्वापर कलयुग में ये टूट जाती है परंपरा। इस ज्ञान को सुमिरण करके अतीन्द्रिय सुख में रहना है। जो यहाँ जितने ज्ञान के संस्कार धारण करते हैं उतना ही जास्ती भविष्य में जब प्रारब्ध प्रत्यक्ष होगी तो अतीन्द्रिय सुख के संस्कार उनमें देखने में आवेंगे। ज्ञान नहीं होगा तो अतीन्द्रिय सुख के संस्कार भी अनुभव नहीं कर सकेंगे। बहुत पॉइंट्स है, परंतु बाबा समझते हैं कि इन पॉइंट्स को माया घड़ी घड़ी भुला देती है। एक तो ये याद रहना चाहिए, shivbaba हमको पढ़ाए रहे हैं। क्या हमको पढ़ाए रहे? तुमको नहीं पढ़ाए रहे हैं? shivbaba हमको पढ़ाए रहे हैं, इनको नहीं पढ़ाए रहे हैं, उनको नहीं पढ़ाए रहे हैं, हमको पढ़ाए रहे हैं, इनको भी नहीं पढ़ाए रहे हैं, उनको भी नहीं पढ़ाए रहे हैं। किनको पढ़ाए रहे हैं? हमको पढ़ाए रहे, इनको नहीं पढ़ाए रहे, इसका मतलब क्या हुआ? और उनको नहीं पढ़ाए रहे, उनको क्या, इसका मतलब क्या हुआ? है इनको माना ब्रह्मा की तरफ इशारा करते थे।
साढ़े चारों को
ब्रह्मा और ब्रह्मा के जो भी फॉलोअर्स हैं, ये हमारे नजदीकी रहने वाले चंद्रवंशी है ना, इनको नहीं पढ़ाए रहे। इसलिए murli में बोला भी है, मैं तुम बच्चों से बात करता हूं, ये ब्रह्मा बीच में सुन लेता है। माना मैं इसे बात भी नहीं करता हूं, लेकिन फिर भी ये बीच में बीच में टांग अड़ा के सुन लेता है। क्यों नहीं बात करता हूं? अरे बात किससे की जाती है? जो काम पूरा करे उससे बात की जाएगी। जिससे काम पूरा होने की आशा ही ना हो तो उससे बात करने से कोई फायदा नहीं है। तो मैं तुमसे बात करता हूं, इससे इससे बात भी नहीं करता। इसके तन में आकर के सुनाता हूं, लेकिन तुमको सुनाता हूं। इसके कान भी सुनते हैं, सबसे पहले इसी के कान सुनते हैं। इसके कान बहुत बड़े बड़े हैं, महारथी है हाथी रूपी, हाथी के कान बहुत बड़े बड़े दिखाते हैं। और कोई जानवर इतना बड़ा नहीं है जिसके इतने बड़े हाथ कान दिखाते हो। माथा भी बहुत चौड़ा और कान भी बहुत लंबे चौड़े, और बुद्धि रूपी पेट भी बहुत लंबा चौड़ा। तो तुमको ये याद रहना चाहिए। चाहिए माना इतना फकुर रहता नहीं है किस बात का, इतना नशा रहता नहीं है कि shivbaba हमको पढ़ाते हैं, न ब्रह्मा को पढ़ाते हैं, न ब्रह्मा मुखवंशावलियों को पढ़ाते हैं, न चंद्रमा को पढ़ाते हैं, न चंद्रमा चंद्रवंशियों को पढ़ाते हैं। किसको पढ़ाते हैं? हमको पढ़ाते हैं, उनको भी नहीं पढ़ाते। उनको माने किनको?
ब्रह्मा
है? इनको माने ब्रह्मा को और ब्रह्मा के पास जो भी बच्चे बैठे हो उन सबको, और उनको उनको माने जो द्वापर युग से आते हैं, जो आते ही नहीं यहाँ, उनको नहीं पढ़ाते हैं। वो है ऊंचे ते ऊंचे भगवान जो हमको पढ़ाते हैं। क्या
वो है,
वो है ऊंचे ते ऊंचे भगवान?
ये नहीं है।
ये ऊंचे ते ऊंचे भगवान नहीं है। कौन? ब्रह्मा के द्वारा जो पढ़ाने वाला है वो ऊंचे ते ऊंचे भगवान का पार्ट नहीं है। वो है, है?
सिर्फ देवता है, सिर्फ देवता है।
हाँ, वो है ऊंचे ते ऊंचे भगवान। ऊंचे ते ऊंचे शब्द क्यों लगाया? क्योंकि साबित हो जाए कि ऊंचे ते ऊंच और नीचे ते नीच इस दुनिया की बात है। क्या इस दुनिया में ही ऊंच होते हैं, इस दुनिया में ही नीच होते हैं। भगवान तो अपने को बहुत कहलाते हैं। कितने ढेर भगवान है दुनिया में, भगवान कहलाने वाले तो बहुत हैं, लेकिन ऊंचे ते ऊंचे भगवान वो हमको पढ़ाते हैं। कितना नशा चढ़ाते हैं तो भी नशा गायब हो जाते हैं। हमको अब वापस घर जाना है। क्या पढ़ाते तो हैं हमको ऊंचे ते ऊंचे भगवान, तो ज्यादा ही नशा चढ़ जाए। क्या क्या ऊंचे ऊंचे भगवान की पढ़ाई पढ़ करके बहुत ऊंच पद पाने वाले हैं। ऊंचा पद मिलेगा तो ऊंचा मान मर्तबा होगा, ऊंचा मान मर्तबा होगा तो फिर हम बहुत सुखी रहेंगे। तो इस दुनिया के सुख में ही बुद्धि चली जाए, इसलिए फिर याद दिला देते हैं तुमको अब वापस घर भी जाना है। <laughs> अच्छा, पहली पहली बात गीता को सिद्ध किया तो सब शास्त्र झूठे सिद्ध हो जाएंगे। क्या सिद्ध करना है गीता में? गीता सब धर्मों का माई बाप है। गीता की मान्यता, गीता का भगवान जो नाम डाला हुआ है वो नाम रूप डालने से गीता का महत्व खंडित हो गया। अगर सबकी बुद्धि में ये होता कि गीता कोई निराकारवादी रचना है तो सारी दुनिया गीता को मानती, लेकिन उसमें साकार का नाम डाल दिया तो दूसरे धर्म के लोग गीता को मानते नहीं है। तो कितना बड़ा घाटा हो गया भारतवासियों को। अब बाप कहते हैं ये भूल दूर करो, ये सिद्ध करो कि गीता का भगवान कृष्ण नहीं है, गीता का भगवान ऊंचे ते ऊंचे निराकार परमपिता paramatma शिव है, जो सब निराकारी स्टेज वाले धर्म पिताओं का भी, बापों का भी बाप है। ये बात तुम अगर सिद्ध करेंगे तो सब शास्त्र झूठे हो जाएंगे। झूठे शास्त्र हमको सुनने ही नहीं है। तुम तो सच्चे बाप थे, सच्ची गीता सुनते हो, बाकी मनुष्यों की बात सुननी नहीं है, है? क्या हम सच्चे बाप से सच्ची बातें सुनते हैं तो दुनिया में जो झूठे मनुष्य हैं हम उनकी बातें सुने ही क्यों? वो सब नुकसान करने वाली बातें हैं। मनुष्य गुरुओं ने जो कुछ सुनाया या मनुष्य गुरु जो भी अभी सुना रहे हैं वो सब बातें हैं नुकसान करने वाली बातें। जो भी शास्त्र आदि सुनाते हैं वो है भक्ति मार्ग के। कभी भी कोई पूछे तुम शास्त्र पढ़ते हो, बोलो ये सब शास्त्र तो भक्ति मार्ग के हैं, हमने ढाई हजार साल भक्ति की है। क्या ये भक्ति मार्ग के शास्त्र हैं और भक्ति मार्ग में हमने ढाई साल ढाई हजार साल ये शास्त्र ही पढ़ने का धंधा किया है। लेकिन जब हम शास्त्र पढ़ते थे तो हमें भगवान नहीं मिला, और अभी अभी हमको भगवान मिला हुआ है। जब हमको भगवान ही मिला हुआ है तो हम ये शास्त्र क्यों पढ़े? जिन शास्त्रों को पढ़ने से ढाई हजार वर्ष की हिस्ट्री में मनुष्यों की दुर्गति होती चली आई। ज्ञान का सागर तो एक परमपिता paramatma ही है। कहते भी हैं ज्ञान सूर्य प्रगटा, अज्ञान अंधेर विनाश। अंधेरा रात को कहा जाता है। क्या कहा है? अंधेरा रात को कहा जाता है। अंधेरा कौन बनाते हैं और सवेरा कौन बनाते हैं? दिन कौन बनाता है और रात कौन बनाता है? गाते तो है ब्रह्मा का दिन ब्रह्मा की रात, लेकिन ब्रह्मा की रात को ब्रह्मा का दिन कौन बनाता है? या ब्रह्मा ही अपनी रात को दिन बना लेता है? है? कौन बनाता है? ब्रह्मा की दिन को ब्रह्मा की रात कौन बनाता है और ब्रह्मा की रात को ब्रह्मा का दिन कौन बनाता है?
है? अच्छा, ब्रह्मा की रात को ब्रह्मा का दिन कौन बनाता है? और ब्रह्मा के दिन को ब्रह्मा की रात कौन बनाता है?
Brahma ji, Brahma ji
है? है। यज्ञ के आदि में भी तो ज्ञान सूर्य आया था, आया कि नहीं आया? आया। तो ज्ञान सूर्य को किसने अप कर लिया?
वही
भक्ति मार्ग में दिखाते हैं, हनुमान ने क्या किया? हनुमान ने सूरज को फल समझ करके मुंह में रख लिया, सारी दुनिया में अंधेरा ही अंधेरा हो गया। फिर ये कब की बात है? शूटिंग कहाँ हुई? कब हुई शूटिंग? यज्ञ के आदि में जो ज्ञान सूर्य था, जिस ज्ञान सूर्य से ब्रह्मा की soul को भी उजेला मिला, रोशनी मिली ना, तो सवेरे की शूटिंग तो हुई ना उनकी। लेकिन फिर उल्टा काम क्या कर दिया? अप कर लिया, खुद ही सारा ग्रहण कर लिया, तो दुनिया में अंधेरा छा गया। और यह अंधेरा कब तक रहा है? नहीं, सन छत्तीस में ज्ञान सूर्य प्रकटा और उसके बाद शरीर छोड़ दिया, ज्ञान सूर्य छिप गया। ब्रह्मा की soul को माने हनुमान को प्राप्ति हो गई, और वो प्राप्ति उस समय जब हो गई तो विनाश हुआ कि नहीं हुआ? हिरोशिमा नागासाकी का जब बाहरी युद्ध हुआ तो ब्राह्मणों की दुनिया में भी युद्ध हुआ, और फिर रिजल्ट क्या हुआ? रिजल्ट क्या होता है युद्ध का? विनाश भी एक तरफ होता है, तो किसका विनाश हो गया
हीरो की क्षमा, हीरो की क्षमा।
है? हाँ, सूर्यवंशियों का विनाश हो गया, सूर्य गड्ढे में चला गया।
पाताल में चला गया, और दूसरे दूसरे धर्म की जो भी आत्माएं थी वो सब ऊपर आ गई। और जो ऊपर आ गई उन्होंने फिर मॉडल बनाया। काहे का मॉडल बनाया? स्वर्ग का मॉडल बनाया। आज भी मायावी धर्म जितने भी हैं वो मायावी धर्म सब इकट्ठे होकर के दुनिया को क्या बना रहे हैं? स्वर्ग का मॉडल बना रहे हैं। असली स्वर्ग तो नहीं बना रहे, मॉडल है, लेकिन अंदर से उसमें कोई सुख सुख नाम की चीज नहीं है। ये जो मॉडल बनाने का कार्य है भक्ति मार्ग में भी होता है। जो गुरु गुसाई है वो ऋषिकेश में उन्होंने एक स्वर्ग आश्रम बनाया हुआ है, उसका नाम रखा है स्वर्ग आश्रम। ब्राह्मणों की दुनिया में भी उनको फॉलो करते हैं। क्या बनाया है? सुखधाम शांतिधाम। और भक्ति मार्ग में फिर यादगार चलती है अजमेर की। बनाने वाले कौन होते हैं? वो भी धर्मी, भेड़ बकरियां पालने वाले। भेड़ बकरी माना जहां एक कदम बढ़ाएगी बिना सोचे समझे दूसरे भी उसे पीछे पीछे चल पड़ेंगे। दिमाग बिल्कुल लगाने वाले नहीं है। तो अंधेरा रात को कहा जाता है, रात रावण बनाते हैं। कौन बनाता है रात? रावण बनाता है रात, और राम बनाते हैं दिन। राम बनाते हैं। रात है भक्ति और दिन है ज्ञान। अब टैली करो, ब्राह्मणों की दुनिया में कहां भक्ति चल रही है और कहां ज्ञान चल रहा है? bk में चल रही है भक्ति और adavance में चल रहा है ज्ञान। bk में जो भक्ति चल रही है वो भक्ति की रात किसने बनाई? निमित्त कौन बना? है? रावण, ब्रह्मा। टैप करो जरा, ब्रह्मा को रावण कहते हैं। ऐसे तो शास्त्रों में भी आया और रावण और ब्रह्मा। क्या शास्त्रों में भी एक वाक्य आया हुआ है, रावण और ब्रह्मा, माने ब्रह्मा से भक्ति की रात आती है।
Brahma का दिन और ब्रह्मा की रात होती है। प्रजापिता के लिए कभी कहते हैं प्रजापिता की रात और प्रजापिता का दिन? नहीं। क्यों? क्योंकि प्रजापिता माना राम की soul. राम की soul कभी रात्रि में रात्रि में आती ही नहीं, वो दिन में ही है। जब से जन्म हुआ तब से लेकर के अंत तक उसको अज्ञान रात्रि में जाना ही नहीं है, अनिश्चय बुद्धि होना ही नहीं है। तो दिन राम बनाते हैं, रात भक्ति रावण बनाते हैं। दिन ज्ञान को कहा जाता है। जहां ज्ञान है वहां दिन है, जहां दिन है वहां सूर्य है। सूर्य है तो सूर्यवंशी बच्चे गए, और जहां रात है वहां रावण है। जहां रात है वहां रावण है, और जहां रावण है वहां भक्ति है। भक्ति है तो अज्ञान है, अज्ञान है तो दुर्गति है। ज्ञान से सदगति और अज्ञान से दुर्गति। दिन ज्ञान को कहा जाता है। कितनी सहज बातें बताते हैं, सारा मदार है याद पर। किस बात का मदार? ये ज्ञान और अज्ञान का कंट्रास्ट समझने के लिए सारा मदार याद की यात्रा पर है। हमको देवता बनना है। काहे से देवता बनना है?
ब्राह्मण।
याद से अपने पाप कर्मों को भस्म करके देवता बनना है, दैवी गुण धारण करने हैं। याद करने से क्या होगा? पाप कर्म तो भस्म हो जाएंगे, लेकिन देवता कैसे बनेंगे? दैवी गुणों को धारणा करेंगे तो हम देवता बनेंगे। पांच विकार भूत हैं, क्रोध का भूत, देह अभिमान का भूत, कोई में जास्ती भूत होता है, कोई में कम होता है। क्या जास्ती किसमें होगा और कम किसमें होगा? ज्ञान में आने के बाद जास्ती भूत किसमें होगा और कम किसमें होगा? अरे ज्ञान मिल गया, बाप को पहचान लिया, तो ज्ञान में आने के बाद भूत कम होना चाहिए, ज्यादा होना चाहिए? फिर कोई कोई में तो और ज्यादा निकल पड़ता है,
अमृत वेले सुधारते तो अमृत वेले में सुधारते तो
हैं? अमृत वेला सुधारने से सुधर जाता है।
है? हाँ, जो दूसरे दूसरे गिरती कला के धर्म हैं, उनमें जो आत्माएं कन्वर्ट होती हैं, भले वो परमात्मा बाप को पहचान लेवे, ज्ञान में भी चल पड़े, निश्चय पत्र भी लिख करके देवे, तो भी अनेक जन्मों के उनके संस्कार हैं विकार भोगने के, तो संस्कार उनके जल्दी खलास नहीं होते। और जिनके अनेक जन्मों के संस्कार हैं दैवी पने की, देवताई, वो जल्दी छोड़ देते, उनको कोई कठिनाई महसूस नहीं होती है। तो तुम ब्राह्मण बच्चों को पता है कि ये भूत हैं, ये भूत निकल जाना चाहिए। भूत निकालना भी बड़ा मुश्किल है। क्रोध एक दो को रंजाता रहता है, मोह में बहुतों को रंज नहीं होता है। क्या? मोह में बहुतों को रंज नहीं होता है। रंज माना अंदर अंदर दुखी होना, और क्रोध में बहुत एक दूसरे को रुलाते हैं। जिनको मोह है उनको ही रंज होगा, और क्रोध होता है तो क्रोधी भी उसको भी रंज होता है, और जिसके ऊपर क्रोध करता है उसको भी रंज होता है। और दो की लड़ाई के बीच में जो देखने वाले हैं उनको भी उनको भी दुख होने लगता है। इसलिए बाप समझाते हैं इन भूतों को भगाओ, पढ़ाई पर अटेंशन देना है और दैवी गुणों पर भी अटेंशन होना चाहिए। कई बच्चों में तो क्रोध का अंश भी नहीं है, और कोई तो फिर क्रोध में आकर के बहुत लड़ते झगड़ते। ये क्या बात हुई? हम्म वो कौन से बच्चे हैं जिनमें क्रोध का अंश भी नहीं है? क्रोध का अंश होगा तो काम का अंश जरूर होगा। कोई अपने क्रोध को छिपाए लेते हैं, लेकिन क्रोध को छुपाना बहुत मुश्किल होता है। क्रोध फट से बाहर आ जाता है। तो समझ लेना चाहिए कि ये जो क्रोधी है ये जरूर कामी भी होगा।
कब गुस्से से बात नहीं करना चाहिए। कोई गुस्सा करते हैं तो समझना चाहिए इसमें इस समय क्रोध का भूत है। और अव्यक्तवाणी में तो बहुत खतरनाक बात बोल दी। कोई में क्रोध आता है तो उस समय क्या समझना चाहिए?
भूत प्रवेश,
है? क्रोध आने वाले को, जिसमें क्रोध आता है उसे क्या समझना चाहिए?
भूत प्रवेश।
नहीं, ये तो अभी बात बताई murli में। नहीं, कामी वो भी murli में बात बताई, अव्यक्तवाणी में एक और बात बताई। बताया जिसमें क्रोध का भूत आता है उसे उस समय समझना चाहिए कि मैं चांडाल बनने वाला हूं। पहले नहीं बताया, और अब अब इतनी लंबी पढ़ाई पढ़ने के बाद बता रहे हैं कि इतनी लंबी पढ़ाई पढ़ने के बावजूद भी अगर किसी को क्रोध आता है तो अब उसका रिजल्ट क्या होगा?
पता नहीं।
क्रोधी बनता है, माना चांडाल बनता है, चांडाल बनने की शूटिंग करता है। क्रोध जैसे भूतनाथ भूतनाथ नहीं बनाई देता है, ऐसे भूत वालों से कब बात नहीं करना चाहिए। क्या एक ने क्रोध में आकर के बात की तो दूसरे में भी भूत आ जाता है, तो दो भूत आपस में लड़ पड़ेंगे। भूतनाथ और भूतनाथनी अक्षर ये बड़ा छीछी अक्षर है। ऐसे भूत की कहीं प्रवेशता न हो जाए। कैसे भूत की है जिसका नाम पड़ता है भूतनाथ और भूतनाथनी। भूतनाथनी किसका पार्ट है, है? और कोई भूतनाथनी होती है? नहीं। कौन होती है, हैं? जो महाकाल है वो महाकाली भी है साथ में, भूतनाथ है तो साथ में भूतनाथनी भी है। ओम शांति।
तो अकेले लोभ से ही झूठ बोलना थोड़ा ही आता है,
सो काम भी
काम विकार से भी झूठ बोलना आता है। हम्म है?
राम राजा, राम प्रजा, राम साहूकार।
हाँ जी,
राम साहूकार राम साहूकार और चांडाल कैसे बनता है और क्लैरिफिकेशन दिया है। और राम प्रजा कैसे बनता है, किसके लिए प्रभावित होता है,
हाँ। राम राम वाली आत्मा जब basic नॉलेज में आती है तो किसी से प्रभावित नहीं होती है? तो जिससे प्रभावित होती है उसकी प्रजा भी बनेगी
किसको प्रभावित?
है? अरे उसका कोई उसको कोई पढ़ाने वाला बनता है कि नहीं basic नॉलेज है? नहीं बनता है, है? हाँ, उसको भी basic नॉलेज देने का निमित्त कौन बनता है? कोई बनता है कि नहीं बनता है? पढ़ाई पढ़ाने वाला कोई निमित्त बनते हैं तो जो बनते हैं वो उन्हीं की प्रजा हो गई है। फिर बाद में भले उनको पढ़ाई पढ़ाना शुरू कर दे। हाँ जी,
अरे भूतनाथिनी कौन होता है?
है
भूतनाथिनी कौन होते हैं अभी?
भूतनाथ,
भूतनाथिनी
भूतों को नाथने वाला, नाथ माने नाक में नथनी डाल दे, नकेल डाल दे।
यहाँ पर कौन होते?
हाँ, भूतों की नाक में नकेल डालने वाला कौन होता है?
जगदम्बा के।
विष से विष मारा जाता है, लोहे से लोहा काटा जाता है, तो भूतों को कंट्रोल करने के लिए क्या बनना पड़ता है? भूतनाथ बनना पड़ता है। इसलिए तो बोला कंस ही कृष्ण ही कंस बनता है, राम ही रावण बनता है। हम्म,
ये साउथ पोल नॉर्थ पोल का पता है ना अभी?
हाँ जी,
हाँ, रात रहता है दिन रहता है, वो कैसा?
ये पृथ्वी गोल है, है उसमें ऊपर नॉर्थ पोल और नीचे दिखाया जाता है साउथ पोल। सूरज इधर चमक रहा है तो सूर्य उत्तरायण होता है और दक्षिणायन भी होता है। जब उत्तर की तरफ बढ़ता है छह महीने, तो उत्तरायण में माना नॉर्थ पोल में छह महीने दिन ही दिन रहता है, क्योंकि वहां का वहीं घूमता रहता है, वो पृथ्वी का हिस्सा है, इसलिए वहां दिन रहता है। और जब ऊपर दिन रहता है तो दक्षिणायन, जहां दक्षिण है वहां अंधेरा हो जाता है, वहां छह महीने लगातार रात ही रात रहती है। आया समझ? हाँ जी। तो द्वापर कलयुग में सूर्य कहाँ रहता है? उत्तरायण रहता है कि दक्षिणायन रहता है?
दक्षिण।
है?
उत्तरायण रहता है,
सेंट्रल।
है दक्षिणायन रहता है। दक्षिण माना दक्षिण दिशा जो है वो भूत प्रेतों की दिशा मानी जाती है।
द्वापर कलयुग
हाँ, द्वापर कलयुग है।
माइक नीचे, माइक नीचे।
माइक नीचे
हाँ, भूत प्रेतों की दुनिया जो है वो मानी जाती है इस्लाम खंड।
वो बरमुडा भी वो उधर ही है।
हाँ जी, और
बाबा अव्यक्तवाणी जो है और ब्रह्मा ने हंड्रेड परसेंट याद में बोलते हैं ना, और murli को लागू होता है, murli को लागू होता है,
हाँ जी, हाँ जी, हैं अव्यक्त वाणी murli को भी लागू होती है। हाँ हाँ, टैली होती है।
टैली होता है। अव्यक्तवाणी अव्यक्तवाणी को शास्त्र कह सकते हैं, अव्यक्तवाणी को शास्त्र कह सकते हैं, शास्त्र
हाँ, हैं क्या कहते हैं? अव्यक्त वाणी को शास्त्र कहते हैं।
ऐसा ही कहते हैं।
नहीं नहीं, शास्त्र नहीं कहे, ये कहा कि हमारी ब्राह्मणों की दुनिया में murli है गीत, पोएट्री, और अव्यक्त वाणी है प्रोज। बाकी यहाँ छपने के बाद तो वो शास्त्रीय हो जाती है। मुख से जब जिस समय बोली जाती है उस समय बात कुछ और होती है, माहौल कुछ और होता है। और उसी वाणी को जब हम सुनते हैं, सुनाते हैं, पढ़ते हैं, दूसरे को पढ़ के सुनाते हैं, तो बात कुछ और हो जाती है। और उसी वाणी को बाप आकर के रिफर करते हैं टीचर के रूप में, तो माहौल कुछ और हो जाता है। हम्म,
बाबा, सूक्ष्म शरीर जब होता है तो ज्यादा पाप होने की वजह से उनको सूक्ष्म शरीर मिलती है, तो ये ब्रह्मा के लिए भी लागू होगा क्या?
हाँ जी। नहीं, ब्रह्मा को जो है उन्होंने थोड़ा दुख ज्यादा ले लिया मोह में आकर के। दुख दिया तो नहीं, लेकिन दुख लेने में परसेंटेज बढ़ गया। तो उनको ये नहीं कहेंगे कि वो भूत प्रेत आत्मा इविल soul है, वो इविल soul की कोटि के नहीं है।
देवता।
हाँ जी, भूत प्रेतों में भी कैटेगरीज होती है, कोई बहुत नीची कैटेगरीज की होती है। किसी में प्रवेश करती है तो हाय दैया तो भाई मचा देती है, हिला के रख देती है पूरा मोहल्ला। हम्म,
सूक्ष्म शरीर में कितना वर्ष तक होता है बाबा?
है
मैक्सिमम माने कितना वर्ष तक?
कितने वर्ष तक रह सकती है आत्मा? जितना पापों का बोझा ज्यादा होगा। कोई एक जन्म में भी बहुत पाप कर देते हैं।
सो ब्रह्मा को फिफ्टी इयर्स होगा, ब्रह्मा को फिफ्टी इयर्स होगा।
हैं? नहीं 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 नहीं, ब्रह्मा को जो जो उनका कोई पाप के आधार पर थोड़े ही है।
केस नहीं होगा।
उन्होंने तो मोह जो धारण किया वो मोह ही उनका पाप बन गया।
वो क्या कर सकते?
हाँ जी, अति का अटैचमेंट हो गया बच्चों के साथ।
वो जो ज्ञान में है वो दिन में है, जो जो ज्ञान में है दिन में है adavance वाले, और जो अज्ञान में है वो रात में है, bk वाले।
हैं? वो दिन में है। हाँ, वो रात में है। हाँ
जो रात adavance में ज्ञान तो डायरेक्ट बाप दे रही है, ज्ञान फैला रहे हैं, और bk में अज्ञान कौन फैल रहा है?
हाँ हाँ हाँ, अज्ञान कौन फैला रहा है? मोह में कौन आ रहा है?
चंद्र
हैं?
ब्रह्मा।
जब इधर आते हैं, बीज रूप आत्मा के संग में आते हैं, तो बीज रूप स्टेज भी उनकी बनती है, बात भी बुद्धि में बैठती है। फिर जब यहाँ से वहां जाते हैं तो फिर ज्यों के त्यों। तो अज्ञान की रात कौन फैला रहा है फिर?
जो त्रेता के अंत में धनवान बनते हैं, तो उन्हीं के पैसों से विक्रमादित्य, राजा विक्रमादित्य ने मंदिर बनाया।
हाँ जी, आ,
तो यहाँ भी शूटिंग पीरियड में भी ऐसे ही होगा।
हाँ,
जब प्रजापिता का स्मृति उनको आती है मम्मा शरीर छोड़ने के बाद, तो उनको पता पड़ता है जो भी यज्ञ में है वो सारा यज्ञ पिता, यज्ञ के आदि के पिता का है।
हाँ
तो उस हिसाब से यहाँ शूटिंग होती है, तो ब्रॉड ड्रामा में भी ऐसे ही होता है क्या?
हाँ जी, ठीक है।
हाँ ठीक है।
जो राजा विक्रमादित्य का बाप है
हाँ
वो ही उसका गुरु बनता है,
नो
वो ही उसको राय देता है कि तुम ये करो, क्या करो, मंदिर बनाओ।
मंदिर। बाबा नीलंका का सीडी में ये बोला है, जब अंत में ऐसी परिस्थिति आएगी सब धर्म वाले जा करके उन्हीं ग्रुप का जो आधार मूर्त है बीज रूप आत्मा जा करके उनसे मिल जाएंगे।
बीज रूप आत्माओं से जाकर मिल जाएंगे नहीं, बीज रूप आत्माएं ज्यादा खतरनाक है, वो जाकर के आधार मूर्तों से मिलती है।
बीज रूप आत्मा से मिल जाएंगे,
और आधार मूर्त दुनिया वाले गुरुओं के मुकाबले और धर्म नेताओं के मुकाबले, राज्य नेताओं के मुकाबले ज्यादा खतरनाक है। वो इधर को धोखा दे करके उनसे मिल जाएंगे।
उधर मिल जाएंगे। लेकिन ये भी बोला है चंद्रवंशी जाकर के चंद्रवंशी उनसे मिलेंगे,
चंद्रवंशी जाके चंद्रवंशी से मिलेंगे।
माना उधर जो चंद्रवंशी का ग्रुप है उनसे भी।
हाँ बिल्कुल, जब तक मिलेंगे नहीं तब तक वो निकलेगी कैसे? छोटी मम्मी कैसे निकलेगी? है घर में शादी वादी होके आती है तो बहू को पढ़ाई कौन पढ़ाता है? है? बड़ी अम्मा पढ़ाई पढ़ाती है, तो फिर यह adavance की पढ़ाई कौन पढ़ाएगा?
हम्म अरे लक्ष्मी महालक्ष्मी दोनों मिलकर के तभी तो विष्णु बनेगा।
और दिलवाड़ा मंदिर का जो जगह है सोने में बिछा करके वो खरीदा है ऐसे बोला है।
हाँ जी, सोने की मोहरें बिछा करके उस समय जो सिक्के होते थे उसमें नोट नहीं बनते थे, तो जो सोने के सिक्के जिसे रुपया उस समय माना जाता था, मोहर कहते थे उसे, तो मोहरें बिछा बिछा के जितनी जमीन में उन्होंने मोहर बिछा दी उतनी जमीन खरीद ली।
हाँ, उसको खरीदा है। लेकिन ज्ञान में उसका कैसे लाना?
हैं?
ज्ञान में उसका कैसे लाना?
ज्ञान में भी थी। और जो सच्ची सच्ची जो आत्माएं हैं वही तो दिलवाड़ा मंदिर सच्चा बनाएंगी, झूठी आत्माएं बनाएंगी? हैं? हैं? इतनी ढेर सारी जमीन में साढ़े चार लाख मोहरें तो लगी होंगी, नहीं लगी होंगी? हैं? कि एक सौ आठ मोहरें ही लगेंगी?
साढ़े चार साढ़े चार।
हैं? साढ़े चार लाख मोहरें कम से कम चाहिए। वो जड़ मोहरें थी, ये चैतन्य मोहरें चाहिए।